स्वागते दोस्तों आपका यूटूब चेनल पड़दार ब्लोग में दोस्तों सुबह का टाइम है छे बज रही है और सूरज दिखने लगा है मेरे पीछे आप देख सकते हैं वो पेड़ के वहाँ पर सूरज दिख रहा है दोस्तों मैं हूँ अपने खेत पर और मैं दिखा आयों आपको मेरे तुलसी का जो पसल है वो कैसा है तो दोस्तों मैंने इस खेत में लगाया था तुलसी का पसल रामा तुलसी हैं दोस्तों और इसके जो पत्ते होते हैं वो मड़ी में वीक्रेक किये जाते हैं और लगबग इसका भाव 4000 से उपर ही प्रतिक इंटल रहता है और ये जो होता है लगबग 4 स्क्वेंटिल के लगबग एक बीगे का है यानि कि 20 आरी का हो जाता है मैंने लगाया है ये ड़ाई बीगे का यानि कि हमारे इदर जो एक बीगा होता है वो 20 आरी का होता है तो डाई भीके का लगाए यानि कि मैंने 50 सारी का लगाए है और इस पूरे खेत में लगाया है दोस्तों तो अभी आपको ये दूर से तो पूरा खेत काला काला दिख रहा होगा अभी बीज इसमें आपको बहुत कम दीख रहे होगे लगबग ये मैंने दोस्तों ये पसल जो मैंने खेत में बीच जो डाला था वो 17 जून को डाला था दोस्तों और आज हो चुकी हैं दोस्तों 15 जुलाई यानि कि दो दिन बचे हैं लगबग एक मैना होने में और ये अच्छी वेसे निकल रही हैं और लगबग इसकी ग्रोथ अब चलने लगी हैं दोस्तों पहले कापी छोटा था लेकिन दीरज रखना पड़ता हैं दोस्तों ये बिलकुल दीरे-दीरे फसल निकलती हैं तो लगबग ये इसको जमीन के अंदर से निकलने में 10 से 12 दिन लगते हैं फिर कहीं कहीं दीखने लग जाता हैं तो बिलकुल चोटा सा बारिक इसका बीज रहता है रामा तुलसी है दोस्तों मैं इसको आपको बेक केमरा चला करके दिखाता हूँ किस तरह से यह अभी जो इस्तिती है हो चुकी है और दस्तों इसके लिए जो जगा जहां पर भी खाली होगी उसके लिए जहां पर जो बीज एक साथ किलो यानि कि सेवन केजी फिप्टी आरिस यानि कि धाई भीगा जो हमारे राजस्तान के अंदर बोलते हैं धाई भीगा पचास आरी एक आरी का एक भीगा होता है तो उसमें मैंने डाला है दोस्तों यह देखके फसल और मैं आपको चारवी तरप करना जारा भी दिखा दे हैं बहुत हरा मौसम सुआना मौसम और बारिस का मौसम बरसात अभी तक दोस्तों अच्छी नहीं हुई हैं फिर भी शूरुआद अच्छी हुई थी उसके बाद कल थोड़ी बुंदा बुंदी हुई हैं तो थोड़ा बहुत पानी हलका सा गीला हुआ हैं खेत के अंदर फ कि अर्रोशं और रोजाना कि एसा माहौल बन रहा है लेकिन बरसाथ अभी तक हमारे चेटर में भेंग कर अच्छी पर साथ टेज वर्शाथ नहीं हुई यह दो तिन बार हुई हैं हुई हुई हल्की-व隻 initi attack जिसको सुरु बाइन केते हैं वो बहुत एची तेज़ बर्सात हुई थी उसमें हमने बुआई कर दिती तो दोस्तों वह हुई थी tornado Earth 20 o जुन को हमने बुआई कर स्ट relaxing तो उससे पहले होई थी दो Cu मेरे तुलसी कैसे है और उसको किस परकार से ओर भी लगाना पड़ेगा वो मैं पूरी आपको डीटल्स भी बताऊ हमा दोस्तों दोस्तों तो यह हैं तिलसी का पोदा रामा तुलसी इतनी बड़ी हो चुकी है और यह जहां पर भी जिसे वे गुच्छा है और ये यहां है, दो केकली आ गई गी थी, केकली बोलते हैं उसको हमारी बश्या में, आपकी बश्या में क्या बोलते होंगे, तो यह जो दूस्तों, यह गुच्चे हैं, बहुत सारे, तो थोड़ी सी और यह बड़ी हो जाएगी, वो जिससे गुच्चा है, इता बड़ा एक में आज़ाएगा ऐसा नही है कि नहीं आएगा मैं आपको और भी यह दिखा दे था हूं बहुत पूरजा इस तरीके से हैं दोस्तों इसको काईय, निकालने पड़े गे सिंगल सिंगल करना पड़ेगा, इतने फ्aste नहीं हो सकते यह जो एक सा्थ हैं बहुत ऊंचले, तो इनक दूर से देखो कि तो आप काला ही दिखेगा पास से तोड़ा दिखेगा अभी छोटी फसल है जैसे बड़ा होगा तो पूरा ग्रीन हो जाएगा दोस्तों मैं आपको पूरे ही लगातार तुलसी खेती के बारे में जानकरी देता रहूंगा दोस्तों बने रही है हमारे के साथ